Market based economic dispatch के बारे में बात कर रहा है, पूछा कि Market-Based Economic Despatch को लेकर बताएं करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। फर्स्ट स्टेटमेंट कहती है it will ensure that the cheapest power generating resources across the country are dispatched to meet overall system demand. तो यहाँ पर जो डिमांड है उसको मीट करने के लिए चीपेस्ट पावर जनरेटिंग रिसोर्सेज जो है वो यहाँ पर इंश्योर करे जाएंगे कंट्री के अंदर, क्योंकि आप देख रहे हैं कि अभी पावर सेक्टर जो है हमारा है वो सफर कर रहा है। आपने काफ़ी जगह पर न्यूज़ भी सुनी होगी इस चीज़ को लेकर कि देश के पास इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए दो दिन का, तीन दिन का, चार दिन का कोल जो है वो बचा है। It is initiated by Central Electricity Regulatory Commission CERC के द्वारा इसे लेकर आया गया। सोचिए दस सेकंड का टाइम आपके पास, फिर डिस्कस करेंगे। बेसिकली पावर परचेज की कॉस्ट को कम करने के लिए कंज्यूमर्स के लिए पावर मिनिस्ट्री जो प्लान कर रही है कि हमें MBED, that is market based economic dispatch, MBED, कई जगह पे डिस्पैच की स्पेलिंग में आई था, कई जगह पे ई था, ज्यादातर जगहों पे ई दिया हुआ था। MBED जो है इसे अप्रैल फर्स्ट 2022 से लाने की बात करी गई है। ठीक है, Market-Based Economic Despatch जो है वो इंश्योर करेगा कि पावर जो है वो चीपेस्ट मैनर में जनरेट करी जाए, जो पावर के रिसोर्सेज हैं उसे चीपेस्ट मैनर में जनरेट किया जाए और फिर कंट्री को उसे सप्लाई भी किया जाए। ठीक है, thus it will be a win win situation किसके लिए, both the distribution companies and generators, दोनों के लिए यहाँ पर एक विन विन सिचुएशन जो है होने वाली है। ठीक है, तो पहली जो स्टेटमेंट है वो आपकी ठीक हो जाती है। अगर हम सेकंड स्टेटमेंट की बात करें, क्या इसे CERC Central Electricity Regulatory Commission के द्वारा लेकर आया गया? तो yes, it is a statutory body जो कि इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 के अंतर्गत बनाई गई है and CERC was initially constituted under the Electricity Regulatory Commission 1998। ठीक है, चलिए दोनों स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से आंसर विल बी सी।